Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to start 8253 microcontroller. In the previous lecture we have discussed 8251 microcontroller. Okay, तो ये लेक्चर जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ काफ़ी लंबे टाइम के बाद रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि इससे पहले वाला जो लेक्चर था काफ़ी पहले मैंने रिकॉर्ड किया था 8251 के ऊपर। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं 8253 को। ये 8253 क्या कहलाता है? तो इसको कहते हैं PIT means programmable interval timer. Okay, इसका फुल फॉर्म होता है प्रोग्रामेबल इंटरवल टाइमर्स। तो ये 8253 के साथ मैंने 8254 भी लिख रखा है, 53 या 54 दोनों एक ही होता है, दोनों एक ही तरह का कंट्रोलर है, 53 भी 54 भी, लेकिन फर्क क्या है, 54 जो है उसमें एक अलग से कमांड ऐड कर दिया गया, यानी ये एडवांस वर्जन है in comparison to the 53। यानी इसमें क्या किया गया है, इसका सबसेट जो है कह सकते हैं कि 54 का जो सबसेट है वो 8253 है, छोटा इसमें दो कमांड को ऐड करके, यानी 8253 में दो अलग से कमांड ऐड कर दिया गया और उसका बना दिया गया 8254, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट कमांड ये है जो है कि रीड बैक कमांड। ओके, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे अभी आगे चल के कि रीड बैक कमांड क्या होता है। और दूसरा बात ये होता है कि इसकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑपरेशन जो है 825454 का वो ज़्यादा है in comparison to the 8253। जो 8253 जो है वो 3.5 मेगाहर्ट्ज़ तक ही आ, क्या बोलते हैं ऑपरेट होता है, जबकि ये 10 मेगाहर्ट्ज़ तक ऑपरेट हो सकता है। 10 मेगाहर्ट्ज़ ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी का होता है किसका, 8254 का। ओके, तो चलिए हम लोग आज इसके बारे में डिटेल से स्टडी करते हैं कि 8254 कैसा होता है, इसका ब्लॉक डायग्राम कैसा होता है और ये कैसे फंक्शन करता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होता है कि अगर आप किसी भी माइक्रो कंट्रोलर का अगर ब्लॉक डायग्राम को अच्छे से समझ गए हैं तो means that you are able to write anything, you are able to write and explain each and everything of that micro controller. आपने एक बार डायग्राम समझ लिया मतलब आप अपने से कुछ भी जो भी इससे रिलेटेड टॉपिक है सब कुछ को एक्सप्लेन कर सकते हैं डिटेल में, वो भी ठीक है, चाहे Pin डायग्राम आ जाए, चाहे आपका ब्लॉक डायग्राम से कोई सवाल पूछ दिया जाए, सब कुछ आप आंसर कर सकते हैं अगर आपने एक बार ब्लॉक डायग्राम को अच्छे से समझ लिया। तो चलिए हम लोग आज स्टार्ट करते हैं ब्लॉक डायग्राम से ही, और उसके बाद मैं थ्योरी पोर्शन में चलूंगा, क्योंकि पहले मुझे बेसिक कॉन्सेप्ट जो है यहाँ डायग्राम से बताना होता है, देन आफ्टर मैं मूव करता हूँ थ्योरी की तरफ, क्योंकि पहले अगर थ्योरी पढ़ दिया जाएगा तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। पहले डायग्राम समझते हैं और उसके बाद हम लोग थ्योरी अपने आप समझ में आने लगेगा कि यही चीज़ जो डायग्राम में बताया गया वही चीज़ थ्योरी में मेंशन किया हुआ है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ब्लॉक डायग्राम जो 8253 या 8254 का दोनों का सेम होता है यही। इसमें क्या दिखाई दे रहा है, ये जो इस तरह का एरो दिखाई दे रहा है ये कहलाता है, क्या कहलाता है, बाई डायरेक्शनल है। तो बाई डायरेक्शनल क्या होता है, डेटा बस होता है बाई डायरेक्शनल, पता है। तो ये भी डेटा बस है, ये भी डेटा बस है, ये सारा क्या है जितना भी ग्रीन कलर में यहाँ दिखाया हुआ है सब क्या हो जाएगा, डेटा बस हो जाएगा, क्योंकि सब बाई डायरेक्शनल है। क्लियर। यहाँ पे पहला ब्लॉक जो दिखाया गया उसका नाम है डेटा बस बफर। ओके, बीच में क्या लगा हुआ है, ये है इंटरनल डेटा बस है जो सबको कनेक्ट कर रहा है, यानी इस तरह इधर का जितना भी लेफ्ट साइड में आपका ब्लॉक दिखाई दे रहा है उसको राइट साइड में अगर कम्युनिकेट करना होता है तो ये किससे पास होता है, इंटरनल बस से होते हुए इधर कम्युनिकेट होता है।
ओके, तो ये चीज़ क्या है, सिंपली पहला हम लेफ्ट साइड के ब्लॉक को देखेंगे, फिर राइट साइड के ब्लॉक को देखेंगे। तो 8253 क्या है, इसका नाम ही पता है कि ये क्या है, प्रोग्रामेबल इंटरवल टाइमर कहलाता है ये। तो इसका काम क्या है, सबसे पहले समझ लें कि ये हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अगर समझ में आएगा कि इसका ज़रूरत है हमारे रियल लाइफ में तभी ना हम इसको पढ़ेंगे इंटरेस्ट के साथ। अगर हमको लगेगा कि नहीं ये फालतू में खाली टॉपिक पढ़ते जा रहे हैं एग्जाम के लिए, तो कोई मतलब नहीं है। आपको रियल लाइफ में पता होना चाहिए कि इसका एप्लीकेशन है क्या, क्यों पढ़ रहे हैं हम इस टॉपिक को। तो इसका रियल लाइफ एप्लीकेशन ये है कि हम लोग देखते हैं जैसे वॉशिंग मशीन देखा है आपने घर में। मैं वॉशिंग मशीन का एग्जाम्पल इसलिए देता हूँ क्योंकि वो सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है माइक्रो कंट्रोलर के एप्लीकेशन का, ठीक है, जो आप घर में रियल लाइफ में देखते हैं। जैसे वॉशिंग मशीन में आपने एक टाइम सेट कर दिया, सपोज 20 मिनट या आधा घंटा या एक घंटे का टाइम सेट कर दिया, और आपने सेट करके आप भूल जाते हैं, वो क्या करेगा, वो फंक्शन करता रहेगा, एक घंटे तक कंटिन्यू फंक्शन करता रहेगा। तो उसमें क्या है, हर टाइम पे सेट स्लॉट पे सेट होता है कि 20 मिनट बाद जो है क्या करना है, पहले पानी टोटल उसमें भरेगा, उसके बाद 20 मिनट बाद क्या होगा, वो रोटेशन चालू होगा, ठीक है, और फिर उसके 20 मिनट बाद क्या होगा, ड्राई यानी सुखाना के, सुखाने वाला जो प्रोसेस है ड्रायर का, वो प्रोसेस स्टार्ट होगा, ठीक है। तो उसमें जो टाइम स्लॉट फिट है वो कौन बार बार एडजस्ट कर रहा है, कौन देख रहा है, यानी कि क्या माइक्रो प्रोसेसर उसमें जो लगा हुआ है अलग से, वो बार बार जाकर देख रहा है कि इतना टाइम हुआ कि नहीं हुआ, 20 मिनट हो गया तो अब ये करना है, 20 मिनट बाद फिर ये करना है। क्या माइक्रो प्रोसेसर बार बार जाके वहां पे काउंटिंग के काम को करता रहेगा? यानी इन द सेंस कि अगर मैं कहूँ आपको, सपोज मैं एक प्रोसेसर हूँ, सपोज आप मान लीजिए कि मैं एक प्रोसेसर हूँ, मुझे ढेर सारा काम है, ओके, मेरे पास नंबर ऑफ मतलब वर्क है, ढेर सारा वर्क है, कॉलेज का ये भी काम है, वो भी काम है, बहुत सारा काम है, ठीक है। तो क्या आपको मैंने, आप मेरे एक असिस्टेंट हैं, मैंने आपको कहा कि ठीक है तुम, मैं ये काम में बिजी हूँ, तुम मुझे आधे घंटे बाद याद दिला देना कि मुझे वो फलाना काम करना है, ओके, आधे घंटे बाद मुझे बता देना कि सर आधा घंटा हो गया, अब आपने कहा था कि आधे घंटे बाद प्रिंटर को ऑन करके हम लोग प्रिंट निकालेंगे सपोज, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, अपने काम में बिजी रहूंगा। अगर मैं काम में बिजी हूं और मैं अपने काम को कर रहा हूं, आधे घंटे बाद मेरा असिस्टेंट जो है वो हमको याद दिला दिया कि हाँ ये काम करना है सर, तो हम कर सकते हैं उसको देख के। तो उस वक्त क्या होगा, मैं टेंशन फ्री होकर अपना काम करता रहूंगा, यानी मुझे किसी और चीज़ का टेंशन नहीं रहेगा, सिर्फ ये पता रहेगा कि मेरा असिस्टेंट जो है वो टाइम पे बोलेगा तो मुझे ये काम करना है, बाकी अपना जो अदर काम है वो मैं अपने काम में बिजी रहूंगा, ठीक है। लेकिन अगर असिस्टेंट ना रहे, मुझे कहा जाए कि आधे घंटे बाद, ठीक एग्जैक्ट आधे घंटे बाद मुझे ये प्रिंटर से प्रिंट निकाल के भेजना है, किसी को मेल करना है, एकदम एग्जैक्ट आधे घंटे बाद, तो क्या मेरा काम में मन लगेगा? मैं बार बार सोचता रहूंगा कि आधा घंटा का बार बार देखूंगा घूम घूम के, हाँ ये हुआ ये हुआ। तो अगर मैं जनरल लाइफ की बात करूँ तो अलार्म, सिंपली अलार्म क्या होता है, अलार्म हम लोग लगाते हैं किस लिए, कि हमको रिमाइंड किया जाए। लेकिन अगर अलार्म ना लगाया जाए, अलार्म ना लगाया जाए, खुद से कहा जाए कि देखिए, तो बार बार क्या होगा, आपका माइंड डिस्टर्ब रहेगा, बार बार आप देखते रहेंगे कितना बजा कितना बजा कितना बजा, इतने बजे ये करना है, ठीक है। ठीक प्रोसेसर के साथ भी वैसा ही है, माइक्रो प्रोसेसर के साथ भी वही है कि माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, बहुत सारे काम में बिजी रहता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, एक अलार्म सेट कर देता है। अलार्म सेट कर देने का मतलब क्या हो गया, या तो एक फिजिकल अलार्म लगा लिया कि आधे घंटे बाद मुझे ये काम बताना मैं करूंगा, ठीक है। या हम लोग जैसे अपने रियल लाइफ में क्या होता है, असिस्टेंट सेट कर दिया, असिस्टेंट जस्ट लाइक अलार्म, वो मुझे बोलेगा कि हाँ सर इतना हो गया टाइम, आपको इतने बजे ये करना था, कर लीजिए। तो वैसे ही क्या है, माइक्रो प्रोसेसर भी क्या करता है, एक अलार्म सेट कर लेता है, ठीक है, जिसको कहते हैं इंटरवल टाइमर, यानी इंटरनल उसके अंदर जो है एक टाइमर सेट कर लेता है। वो टाइमर क्या हो सकता है, या तो फिजिकल टाइमर हो सकता है, यानी हार्डवेयर बेस्ड हो सकता है, या सॉफ्टवेयर बेस्ड हो सकता है।
हार्डवेयर बेस्ड मतलब क्या, अलग से उसके अंदर एक हार्डवेयर मतलब चिप मैन्युफैक्चर किया जाए जो आपका काम जिसका क्या रहा है सिर्फ काउंटिंग का काम रहे कि जितना टाइमिंग हो उस काउंट करके माइक्रो प्रोसेसर को बताया कि हाँ इतना देर में ये काम करना है, इतना देर में ये काम करना है। वो ए, मतलब एग्जैक्टली क्या फिजिकल एक डिवाइस होगा हार्डवेयर के फॉर्म में, वो माइक्रो प्रोसेसर के साथ अटैच रहेगा। वो क्या बताएगा, सिर्फ माइक्रो प्रोसेसर को टाइम बताएगा कि इतना देर बाद ये करना है, इतना देर बाद ये करना है। तो अगर हम फिजिकल डिवाइस की बात करें तो वो महँगा होगा, ठीक है। जाहिर सी बात कोई भी चीज़ फिजिकल डिवाइस अगर यूज़ कर रहे हैं तो बनाने में मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आएगा उसका, उसका मेंटेनेंस कॉस्ट आएगा, सब कुछ आएगा। तो हम क्या चाहते हैं, फिजिकल हार्डवेयर ना लगा के कोई सॉफ्टवेयर वहाँ पे फिट कर दें। सॉफ्टवेयर क्या है, एक प्रोग्राम लगा लें, ठीक है। जैसे एक प्रोग्रामिंग मैंने उसके लिए कर लिया कि एक प्रोग्राम है जो एग्जीक्यूट होता है, यानी एक लंबा सा प्रोग्राम लिख लिया और वो एग्जीक्यूट होने में एक सेकंड लगाता है, सपोज उसको रन करने में एक सेकंड लगता है। मैंने उसमें लूप डाल दिया और लूप डाल के कहा कि ये क्या है, बीस सेकंड का मुझे डिले चाहिए, तो वो प्रोग्राम को क्या किया, बीस बार रन करा दिया। तो बीसवां बार जैसे ही होगा प्रोग्राम बाहर आएगा, उसके बाद हमको इंडिकेट करेगा कि बीस सेकंड हो गया, ठीक है। तो ये क्या है, एक तरह का सॉफ्टवेयर डिले हो गया। सॉफ्टवेयर डिले जिसमें खर्चा वर्चा कुछ नहीं है, कोई फिजिकल डिवाइस नहीं है, कोई मेंटेनेंस नहीं है, सीधे एक प्रोग्रामिंग को मैंने लूप में फिट कर दिया और वो अपना फंक्शन कर रहा है। ठीक उसी तरह से मैंने क्या किया है, यहाँ जब माइक्रो प्रोसेसर अपना काम करता है तो वो क्या करता है, एक टाइमर को फिट करता है। टाइमर वो वहाँ पे कौन सा टाइमर है, वो टाइमर है 8253। जो टाइमर को माइक्रो प्रोसेसर यूज करता है किसी भी डिले को प्रोवाइड करने के लिए, उस टाइमर का नाम क्या है, 8253। ये क्या है, एक माइक्रो कंट्रोलर है, मतलब एक आईसी है, सिंपली एक आईसी है जिसके अंदर 24 पिन होता है, ठीक है। इस आईसी का काम क्या है कि माइक्रो प्रोसेसर इसको असाइन करेगा टाइमिंग कि हमको आधे घंटे बाद इस काम के लिए रिमाइंड करना। तो ये क्या करेगा, इसका काम 8253 का ये हो जाएगा कि आधे घंटे का काउंटिंग ये स्टार्ट करेगा, यानी अपने हिसाब से इसके अंदर टाइमर ये सेट कर लेगा कि आधे घंटे में कितना देर तक इसको टाइमर को चलाना है। इसके पास क्या होता है, एक काउंटर होता है, काउंटर जो होता है वो 16 बिट का होता है, ठीक है। एक काउंटर ना हो गया बल्कि तीन काउंटर होता है। देखिए यहाँ पे counter zero, counter one, counter two, तीन काउंटर लगा हुआ है। तीनों कितने बिट का होता है, तीनों होता है 16 बिट का काउंटर होता है। और ये क्या करता है, जैसे ही माइक्रो प्रोसेसर इसको कोई मैसेज देता है कि हाँ इतने देर बाद मुझे ये डिले, इतने डिले के बाद मुझे रिमाइंड करना, तो ये 8253 क्या करता है, अपने तीनों में से किसी भी एक काउंटर में या फिर जरूरत के हिसाब से तीनों काउंटर भी यूज होता है, ठीक है। लेकिन अगर माइक्रो प्रोसेसर को बोला गया कि सिर्फ एक ही, जैसे तीन काम दे दिया जाए कि इतने देर बाद ये बताना है, इतने देर बाद ये बताना है, इतने देर बाद ये बताना, ठीक है, तो ये क्या करेगा, तीनों काउंटर में अलग अलग डिले फिट कर देगा। कौन, 8253 जो है वो अपने काउंटर में क्या करेगा, काउंटर रजिस्टर जो 16 बिट का है उसमें डिले फिट कर लेगा और according to the given time, यानी जितना माइक्रो प्रोसेसर ने उसको कहा है इतने, इतने, जितना जितना देर के बाद बताने के लिए, उतने देर के बाद ये करेगा काउंटर, यानी 8253 क्या करेगा, माइक्रो प्रोसेसर को इंटरप्ट भेजेगा। इंटरप्ट भेजेगा मतलब बताएगा ये काम इतना डिले हो गया है, ये काम के लिए जो डिले मिला, जो, जो काम बताया गया था, यानी इतने देर बाद रिमाइंड करने के लिए, तो वो कहेगा इतना टाइम हो चुका है, ये पहला रिमाइंडर है आपको। ओके, सेकंड जब काउंटर खत्म हो जाएगा तो फिर वो बोलेगा कि ये वाला भी टाइम फिनिश हो गया है, ये सेकंड रिमाइंडर।
थर्ड खत्म करेगा थर्ड बोलेगा ये थर्ड रिमाइंडर। तो इसी के अकॉर्डिंग क्या होगा, माइक्रो प्रोसेसर अपना फ्री होकर काम करता रहेगा। और 8253 का काम क्या होगा, अपने काउंटर को ये क्या करेगा, लोड करेगा काउंट से। कौन से काउंट से, जैसे सपोज कहा जाए कि माइक्रो प्रोसेसर ने इसको काम दिया कि मुझे 10 मिनट के बाद रिमाइंड करना, सपोज 10 मिनट का टाइम दिया गया, तो अब 8253 क्या करेगा, इस 10 मिनट को पहले कन्वर्ट करेगा कि कितने बिट के काउंटिंग में, मान लीजिए इसको एक, एक काउंटर है, काउंटर कौन सा है, ये डाउन काउंटर है। काउंटर दो तरह का होता है, एक को कहते हैं अप काउंटर, दूसरे को कहते हैं डाउन काउंटर, ठीक है। तो 8253 जो यूज कर रहा है यहाँ पे काउंटर, वो किस तरह का काउंटर है, वो है 16 बिट डाउन काउंटर। ये क्या है, 16 बिट डाउन काउंटर, ये भी 16 बिट डाउन काउंटर, ये भी 16 बिट डाउन काउंटर, ठीक है। इसका काम क्या है कि 16 बिट डेटा को लोड करेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए डेटा जो है वो 1 0 1 1 0 1 सपोज इस तरह से, सपोज मैं कहूँ कि 16 बिट में से आगे का जो 12 बिट है वो आपका सब 0 0 है, ठीक है। आगे का जो सारा 12 बिट है वो 0 0 है, और लास्ट वाला जो बिट है 4 बिट है वो है 1 0 1 0 सपोज, या 1 1 कुछ मान ले 1 0 1 0 ही रख देते हैं, ठीक है। तो 1 0 1 0 क्या है, ये आपका 10 है, डिसिमल में कितना है इसका वैल्यू, डिसिमल में इसका वैल्यू कितना है 10, ठीक है। तो माइक्रो प्रोसेसर ने इसको कहा था कि 10 मिनट बाद डिले को, मतलब 10 मिनट, 10 मिनट का डिले प्रोवाइड करना है, यानी 10 मिनट के बाद मुझे इंटरप्ट भेजना है। तो इसने क्या किया कि ये मान लीजिए काउंटर को डिक्रीमेंट करने में, यानी 10 से 9 होने में 1 मिनट लगता है सपोज, ऐसा तो बहुत कम लगता है, माइक्रो सेकंड में लगता है, ठीक है, माइक्रो सेकंड से भी कहते हैं नैनो सेकंड में लगता है, इतना कम टाइम लगता है। लेकिन अभी मैं अज्यूम कर रहा हूं कि मान लीजिए यहाँ पे 10 जो है ये डाउन काउंटर है, तो जैसे ही क्लॉक पल्स हाई होगा इसके पास, यानी जो क्लॉक इनपुट है ये जैसे ही हाई होगा तो ये क्या करेगा, एक काउंट डिक्रीज करेगा, यानी एक बार ये क्या होगा, डिक्रीज करेगा, नीचे जाएगा, तो नीचे जाएगा तो क्या हो जाएगा, 9 हो जाएगा अभी, तो 9 हो जाएगा तो बाइनरी में इसका काउंटिंग कितना हो जाएगा, इसका काउंटिंग हो जाएगा 1001, अब ये हो जाएगा, ठीक है। फिर जब अगला काउंट ये डिक्रीज करेगा, नेक्स्ट क्लॉक पल्स जब आएगा तो फिर ये डिक्रीजमेंट करेगा, डिक्रीमेंट करेगा, कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा, तो 8 हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, 1000। तो एक मिनट यहाँ पे लगा, एक मिनट यहाँ, फिर अगला एक मिनट, तो ऐसे ही करते करते जैसे ही ये पहुंचेगा 0000 पे, तो ये कहाँ पे, ये जैसे ही 000 पे पहुंचेगा तो क्या हो जाएगा, 10 मिनट हो चुका होगा, तब ये यहाँ से भेजेगा क्या, यानी ये 8253 ये क्या भेजेगा, इंटरप्ट भेजेगा। किसको इंटरप्ट भेजेगा, माइक्रो प्रोसेसर को भेजेगा इंटरप्ट कि 10 मिनट का डिले हो चुका है, अब आगे जो काम है उसको प्रोसेस किया जाए, ठीक है। तो ये 8253 क्या करता है, सिंपली काउंटिंग का फंक्शन प्रोवाइड करता है, डिले प्रोवाइड करता है। किसको प्रोवाइड करता है, माइक्रो प्रोसेसर को। यानी माइक्रो प्रोसेसर को अगर कोई काम परफॉर्म करना है, जैसे आप अवन है आपके घर में, ठीक है, अवन में क्या है, बहुत सारा काम होता है, माइक्रो प्रोसेसर चिप उसमें लगा हुआ है जो बहुत सारे काम को परफॉर्म कर रहा है। जैसे आपका डिस्प्ले जो दिखाना है, आउटपुट डिवाइस है डिस्प्ले, वो उसको देख रहा है, आपने कोई इनपुट फीड किया उसको वो कंट्रोल कर रहा है, अंदर का जो हीटिंग का प्रोसेस चल रहा है उसको कंट्रोल कर रहा है, रोटेशन का जो प्रोसेस चल रहा है, जो अंदर में अवन के अंदर जो रोटेशन के लिए आपने बर्तन रखा हुआ है, रोटेट होता है वो ग्लास का, तो रोटेशन का जो वर्क हो रहा है वो भी माइक्रो प्रोसेसर परफॉर्म कर रहा है। अगर माइक्रो प्रोसेसर, जैसे ही मैंने अवन में कहा कि मुझे जो है खाना जो है वो कितने देर तक गर्म करना है, 5 मिनट तक गर्म करो, ठीक है, मैंने टाइम सेट कर दिया, तो ये जो टाइम सेट हुआ तो माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा, अब माइक्रो प्रोसेसर रोटेशन का काम करेगा कि हीटिंग का काम करेगा कि डिस्प्ले का काम करेगा, क्या फिर आपके इनपुट को लेगा आउटपुट को देगा, क्या करेगा? मतलब इसने हमने तो सेट कर दिया पाँच मिनट, तो माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, ये टाइमिंग को जो है, टाइमिंग का जो मतलब कितने देर तक ये काम करना है, यानी हीटिंग का प्रोसेस कितने देर तक करना है, पाँच मिनट। तो ये क्या करता है, एट टू फाइव थ्री को बोल देता है कि अपने अंदर पाँच मिनट का डिले फिट कर लो, अपने अंदर पाँच मिनट का डिले फिट कर लो। और उसके बाद माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, अवन के अंदर हीट हीट क्रिएट करता है, ठीक है, टेम्परेचर क्रिएट करता है। और टेम्परेचर के साथ साथ माइक्रो प्रोसेसर दूसरा काम क्या करता है, रोटेशन का काम करता है, रोटेट कराता है, ठीक है, डिवाइस को। और जब ये प्रोसेस कब तक चलता रहता है, जब तक ये एट टू फाइव थ्री इसको सिग्नल नहीं दे देता है कि पाँच मिनट हो गया। जैसे ही एट टू फाइव थ्री इसको सिग्नल भेज देता है कि पाँच मिनट हो चुका है, माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, इस प्रोसेस को स्टॉप कर देता है। यानी अवन के अंदर जो हीटिंग वाला प्रोसेस हो रहा था, रोटेशन वाला प्रोसेस हो रहा था, उसको क्या करता है, माइक्रो प्रोसेसर स्टॉप कर देता है। और स्टॉप कर देता है तो आपका खाना क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है और जलता भी नहीं है, हम उसको बाहर निकाल लेते हैं। और जैसे ही ये स्टॉप होता है तो एक अलार्म दे देता है, मतलब माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, एक आउटपुट डिवाइस में बीप दे देता है कि टीटी आवाज होता है कि मतलब आपका पाँच मिनट हो चुका है, हमको बाहर जो बैठा हुआ आदमी है इंतजार कर रहा है, उसको भी पता हो गया कि हाँ बंद हो गया, यानी कि अब क्या हो गया है, आपका अवन में पाँच मिनट हो चुका है और खाना गर्म हो चुका है, अब हम लोग क्या कर सकते हैं, खाना निकाल सकते हैं बाहर। ओके, तो ये सारा प्रोसेस मतलब माइक्रो प्रोसेसर जो अदर काम कर रहा है, जैसे हीटिंग का प्रोसेस, रोटेशन का प्रोसेस, इनपुट लेने का प्रोसेस, आउटपुट देने का प्रोसेस, ये सारा प्रोसेस जो माइक्रो प्रोसेसर कर रहा है, तो वो क्या करता है, हर चीज के लिए अलग-अलग पेरिफेरल को असाइन करता है, यानी हर चीज के लिए अलग-अलग आईसी को वर्क असाइन करता है। जैसे एट टू फाइव थ्री क्या है, एक आईसी है, माइक्रो कंट्रोलर है, जिसको उसने कौन सा वर्क असाइन किया, इसने असाइन किया टाइमिंग का वर्क, इसको असाइन किया कि ठीक पांच मिनट के लिए अपना काउंट को लोड कर लो और पांच मिनट जैसे ही हो जाए मुझे बता देना। तो अब ये एट टू फाइव थ्री क्या करता है, उस पांच मिनट को अपने काउंटर में लोड करता है इन टर्म्स ऑफ काउंट। यानी इसको पता है कि हमारा जो काउंटर है सोलह बिट का, उसमें एक काउंट को डिक्रीज करने का कितना टाइम लगता है, यानी एक काउंट, यानी कि मान लीजिए दस लोडिंग है इसके अंदर, तो दस से नौ होने में इसको कितना टाइम लगता है, मान लीजिए दस से नौ होने में इसको एक सेकंड लग रहा है, अभी मैंने एक मिनट ऐसे एग्जाम्पल के लिए बताया था, मान लीजिए दस से नौ होने में इसको एक सेकंड लग रहा है, तो इसको पता है जैसे ही पांच मिनट बोला गया तो ये क्या करेगा, फाइव इंटू सिक्सटी यानी तीन सौ सेकंड, ठीक है, तीन सौ सेकंड को बाइनरी में कन्वर्ट करेगा और उसके बाद यहाँ सोलह बिट काउंटर में लोड कर देगा, ठीक है, और उसके हिसाब से फिर डिक्रीमेंट चालू करेगा। जैसे ही तीन सौ से घटते घटते ये जीरो पे पहुंचेगा, ये फटाक से बताएगा किसको, माइक्रो प्रोसेसर को कि टाइम आउट, टाइम हो चुका है, और उसके बाद माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा, अपना फंक्शन को क्लोज कर देगा। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि माइक्रो प्रोसेसर जो है वो अपने टाइमिंग फंक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए, यानी कि काउंटिंग फंक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए माइक्रो कंट्रोलर जो यूज करता है, उस माइक्रो कंट्रोलर का नाम है एट टू फाइव थ्री या एट टू फाइव फोर। ये हमारे रियल लाइफ में कितना यूजफुल है ये आपको समझ में आ गया। अगर अगर ये चीज़ मतलब माइक्रो प्रोसेसर के पास ना होता तो माइक्रो प्रोसेसर को डिले वाला जो काम है, काउंटिंग वाला काम जो है, वो अलग से अपने ही परफॉर्म करना पड़ता। तो माइक्रो प्रोसेसर जब अपने से काम ये काउंटिंग वाला काम परफॉर्म करता तो क्या वो अपना काम कर पाता? जो मेन काम है प्रोसेसर का मेन काम क्या है? हीटिंग कॉइल को हीट करना, रोटेशन कराना, इनपुट आउटपुट फ़ंक्शन को परफॉर्म करना, उसके हिसाब से काम ढेर सारा उसके पास है तो वो काम नहीं कर पाता, ठीक है। तो उसने क्या किया, इस काम को जो काउंटिंग वाला काम है किसको असाइन कर दिया, 8253, 8254 को असाइन कर दिया, ठीक है। तो ये मैंने आपको सिंपल लैंग्वेज में बताया कि 8253 कैसे यूजफुल है हमारे रियल लाइफ में, यानी कैसे माइक्रो प्रोसेसर 8253 को यूज करता है अपने पर्पस के लिए, यानी टाइमिंग को सेट करने के लिए, काउंटिंग फ़ंक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो अब हम लोग चलते हैं बात करने के जब 8253 से कनेक्ट हो जाता है, यानी 8253 यहाँ पे आके, सॉरी, जब आपका 8085 माइक्रो प्रोसेसर 8253 से कनेक्ट हो जाता है, ये 8253 है, ठीक है, और ये 8085 है आपका, 8085 है, ये दोनों जब आपस में कनेक्ट हो जाता है तो कनेक्ट होने के बाद कैसे माइक्रो प्रोसेसर इसको कमांड देता है, ठीक है, और कैसे ये कमांड को एग्जीक्यूट करके वापस माइक्रो प्रोसेसर को बताता है, ये सारा फ़ंक्शन इस ब्लॉक डायग्राम के थ्रू हम लोग आज समझेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं ब्लॉक डायग्राम का एक्सप्लेनेशन। तो सबसे पहले ब्लॉक डायग्राम हम लोग ये समझेंगे कि हर एक ब्लॉक जो है वो क्या काम परफॉर्म करता है, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहला ब्लॉक कौन है, डेटा बस बफर। तो डेटा बस बफर जो है इसके पास जो होता है वो एट डेटा लाइन होता है, ठीक है, एट डेटा लाइन होता है। कहां से कहां तक होता है, डी जीरो से लेके डी सेवन तक ये डेटा लाइन इसके पास होता है, आठ डेटा लाइन होता है, यानी आठ डेटा बस होता है इसके पास। ओके, आठ डेटा बस इसके पास है, एक सेकेंड, ओके, इसके पास क्या है, एट डेटा बस है, और ये एट डेटा बस को क्या करता है, यूज करता है सिंपली किसके लिए, आइदर जो भी आपको डिले प्रोवाइड माइक्रो प्रोसेसर जो भी डिले देता है, तो मतलब जो भी काउंट प्रोवाइड करता है, ठीक है, यानी 16 बिट काउंट जो लोड करना होता है वो इस डेटा बस, बस बफर में लोड होता है। कैसे लोड होता है, with the help of this data line, ठीक है। तो इसका क्या क्या काम है, डेटा बस बफर में सबसे पहले क्या होता है, तो डेटा बस बफर में एट डेटा बस होता है, ठीक है, जो क्या क्या काम करता है। सबसे पहला काम कि ये जो 16 बिट काउंट, 16 बिट काउंट का मतलब क्या, जितने देर का डिले माइक्रो प्रोसेसर को चाहिए, माइक्रो प्रोसेसर यहाँ पे क्या करता है, उसको कन्वर्ट करता है 16 बिट काउंट में और उसको लोड कर देता है डेटा बस बफर में, ठीक है, क्लियर। पहला बात ये हो गया कि मतलब डेटा काउंट को प्रोवाइड कौन करता है, तो डेटा काउंट सबसे पहले लोड जो होता है वो डेटा बस बफर में लोड होता है, और फिर ये डेटा बस बफर से कहाँ आता है, इंटरनल बस से होते हुए कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में पहुंचता है। कंट्रोल वर्ड रजिस्टर क्या करता है, इस डेटा काउंट को कहाँ लोड करता है, जो भी डेटा काउंट है यानी कहां से कहां तक काउंटिंग करना है वो कहां लोड करता है, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर ले जाके लोड करता है काउंटर जीरो, काउंटर वन, काउंटर टू। ये किस वाले काउंटर में जाएगा, तो ये बताता है आपको ये वाला एड्रेस लाइन जो है कि ए जीरो और ए वन वो कैसे बताता है वो आगे चलते हैं। दूसरा काम, डेटा बस बफर का पहला काम क्या होगा कि इसके अंदर eight data bus eight data bus होता है, यानी एट डेटा लाइन होता है, जो क्या करता है 16 बिट काउंट को लोड करता है काउंटर में, ठीक है। पहले ये कहाँ से कहाँ भेजता है, इसको भेजता है कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में, यानी माइक्रो प्रोसेसर से होते हुए डेटा बस बफर में आया, डेटा बस बफर से होते हुए कहाँ गया, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में गया। कंट्रोल वर्ड रजिस्टर इस काउंट को कहाँ लोड करता है, काउंटर में। कौन से काउंटर को सिलेक्ट करना है वो डिपेंड करता है ए जीरो और ए वन पे। कैसे डिपेंड करता है वो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। पहला काम ये हो गया। दूसरा, माइक्रो प्रोसेसर से इस डेटा बस के थ्रू कंट्रोल वर्ड भी लोड होता है। कंट्रोल वर्ड का मतलब क्या हो गया, कौन सा कंट्रोल सिग्नल एक्टिव होना, यानी रीड सिग्नल को एक्टिव करना है कि राइट सिग्नल को एक्टिव करना है, चिप सेलेक्ट कमांड आया कि नहीं आया। तो ये तीन जो कमांड देख रहा है, ये कंट्रोल वर्ड, ये कहां से लोड होता है, माइक्रो प्रोसेसर बताता है किसको, माइक्रो प्रोसेसर भेजता है 8253 को, ठीक है। 8253 कहां से लेता है, ये डेटा बस बफर से रिसीव करता है, और रिसीव करके कहां भेजता है, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में। तो कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में क्या होता है, सब कुछ चेकिंग होता है। पहला काम क्या चेकिंग होता है, तो सबसे पहले देखना होता है कि कौन सा स्टेटस, मतलब कौन सा आपको कंट्रोल सिग्नल यहाँ पे भेजा गया है। रीड सिग्नल अगर आएगा, रीड सिग्नल आएगा मतलब अगर ये जीरो हो जाएगा तो रीड सिग्नल क्या हो जाएगा, इनेबल हो जाएगा। देखिए यहाँ पर रीड बार है, राइट बार है, सी एस बार है। तो सबसे पहले जो कंट्रोल वर्ड में यहाँ पे जो रिसीव होता है सिग्नल, वो होता है सी एस बार। पहला सी एस बार क्या बताता है कि आपका जो चिप है, यानी 8253 जो चिप है वो सिलेक्ट होना है कि नहीं होना। 8253 सिलेक्ट कब होगा, जब ये सी एस बार जो है वो जीरो होगा। जब सी एस बार जीरो होगा तो आपका क्या हो जाएगा, 8253 सेलेक्ट हो जाएगा। किसके द्वारा सिलेक्ट होगा, माइक्रो प्रोसेसर के द्वारा इसको सिलेक्ट कर लिया जाएगा। यानी अब आगे का काम परफॉर्म करना है। अब माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा, अब बताएगा कि रीड करना है कि राइट करना है। तो अगर माइक्रो प्रोसेसर से कंट्रोल वर्ड का जो कमांड आया वो रीड जीरो आया तो मतलब रीड ऑपरेशन करना है। उस टाइम में क्या हो जाएगा, राइट क्या हो जाएगा, राइट बार आपका वन रहेगा, यानी राइट डिसेबल रहेगा। राइट का काम नहीं करना है, रीड का काम करना है। ओके, अब आगे क्या है, ए जीरो ए वन क्या बताएगा, तो ए जीरो ए वन बताएगा कि कौन सा आपको काउंटर सेलेक्ट करना है। यहाँ पे ए वन हो जाएगा, यहाँ पे ए जीरो हो जाएगा, ठीक है, M S B L S B. तो अगर ये जीरो जीरो है तो इसका मतलब हो गया काउंटर जीरो को सिलेक्ट करना है, यानी इस काउंटर को सिलेक्ट करना है। ओके, और अगर ये जीरो वन हो गया तो किस काउंटर को सिलेक्ट करना है, काउंटर वन को। अगर ये वन जीरो हो गया तो किसको सिलेक्ट करना है, काउंटर टू को। लेकिन अगर ये वन वन हो गया तब क्या हो जाएगा, वन वन आएगा तो इसका मतलब है कि डेटा बस बफर किसको सिलेक्ट करेगा, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर को सिलेक्ट करेगा। इसमें जाके क्या लोड होगा, इसमें लोड होगा इसका मोड ऑफ ऑपरेशन। अब बोलेगा सर ये इतना नया नया चीज आ रहा है, कभी कुछ कभी कुछ, अभी थोड़ा देर के लिए लगेगा कि नया नया चीज है, बाद में सुनते सुनते लगेगा कि एकदम सब आसान चीज है, बहुत पुराना चीज है, सब सुना हुआ है, ठीक है। तो देखिए अब क्या है, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर क्या क्या काम करता है। तो कंट्रोल वर्ड रजिस्टर का सबसे पहला काम ये होता है कि जो भी काउंटिंग करना है, यानी 16 बिट काउंट जो आएगा माइक्रो प्रोसेसर से डेटा बफर के थ्रू होते हुए, उसको काउंटर में लोड करना, पहला काम।
कंट्रोल वर्ड रजिस्टर का पहला काम क्या है कि जो भी काउंट आएगा डेटा बस बफर से होते हुए इसके पास, उसको क्या करना है, काउंटर में लोड कर देना है। लोड कर देना है कि मतलब 16 बिट का जो रजिस्टर है इसके पास, उस रजिस्टर को उसमें काउंटर काउंटिंग के वैल्यू को लोड कर देना है, फिल कर देना है। ठीक है, पहला काम हो गया। दूसरा काम क्या है, स्टेटस सिग्नल जो भी आ रहा है, कंट्रोल वर्ड सिग्नल जो आ रहा है, उसके हिसाब से क्या करना है, उस सिग्नल को रीड या जो भी ऑपरेशन है वो किसको बताना है, रीड राइट लॉजिक को बताना है। यानी कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है ये कौन बताता है, यही डेटा बस बफर में जो कमांड आ रहा है उसके अकॉर्डिंग क्या करता है, रीड राइट लॉजिक क्या करता है, रीड राइट ऑपरेशन परफॉर्म करता है। तो देखिए आप क्या क्या चीज देख रहे हैं यहाँ पे, एक सेकंड मैं सबको इरेज कर दूंगा थोड़ा क्लियर करने के लिए, क्योंकि ढेर सारा चीज हो एक साथ हो जाने पे थोड़ा अजीब सा लग रहा है। और पेन को भी बदल लिया जाए, ग्रीन से रेड कर लेता हूँ क्योंकि ग्रीन से ग्रीन मिल जा रहा है। ओके वेट, मैं इसको थोड़ा चेंज कर ले रहा हूँ ताकि क्लियर दिखाई दे। और रेड से, ओके रेड, ओके नाउ। तो अभी हम लोग क्या देख रहे हैं कि सिंपली मैंने क्या कहा आपको, पहला काम ये बताया कि आपका डेटा बस बफर का काम क्या था। डेटा बस बफर में सिंपली कहा कि एट डेटा बिट होता है, एट डेटा बस होता है, जिसके थ्रू माइक्रोप्रोसेसर क्या करता है, किसी भी डेटा लाइन, डेटा कमांड को लोड करता है। यानी डेटा कमांड में कौन कौन हो सकता है, या इधर इसमें हो सकता है 16 बिट काउंट जिसको कि आपको काउंटर में ले आके लोड करना है, या फिर कंट्रोल वर्ड कमांड हो सकता है जो कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में जाता है, ठीक है, या रीड राइट लॉजिक इस फॉर्म में हो सकता है। ये क्या करता है कंट्रोल वर्ड, देखिए ये काउंटर जो है, counter zero, counter one, counter two, ये छह मोड में ऑपरेट होता है, सिक्स मोड में ऑपरेट होता है। सिक्स मोड का मतलब हर, जैसे कोई भी चीज है ना कि अलग अलग मोड में ऑपरेट होता है, तो ये काउंटर क्या है, सिक्स मोड में ऑपरेट होता है, काउंटर जीरो भी, काउंटर वन भी, काउंटर टू भी। तो सिक्स मोड में से कौन सा मोड सिलेक्ट करना है, तो ये कौन बताएगा, ये बताएगा कंट्रोल वर्ड रजिस्टर कि कौन सा मोड सिलेक्ट करना है, किस मोड में किस काउंटर को ऑपरेट करना है, ये कौन बताएगा, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर। तो कंट्रोल वर्ड रजिस्टर को ये कौन बताता है, तो ये बताता है डेटा बस बफर से आने वाला जो कम, ये जो कमांड है, ये जो कंट्रोल वर्ड कमांड जो आ रहा है वो बताता है कि आपको किस काउंटर को किस मोड में ऑपरेट करना है, ठीक है। साथ में किस काउंटर में कौन सा काउंट लोड करना है, यानी कितना बिट का काउंटिंग किससे कराना है, इसमें कितने बिट का काउंटिंग लोड करना है, इसमें कितने बिट का काउंटिंग लोड करना है, इसमें कितने बिट का लोड करना है, ये कौन बताएगा, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर लोड करेगा, ठीक है। रीड राइट लॉजिक क्या करता है, रीड राइट लॉजिक में क्या है, ये जो इनपुट कमांड देख रहे हैं, कंट्रोल सिग्नल जो देख रहे हैं, read signal, write signal, A zero, A one, C S bar, तो ये अगर मान लीजिए रीड सिग्नल जो है लो है, अगर रीड सिग्नल लो है तो डेटा बस बफर पे क्या होगा, माइक्रो प्रोसेसर रीड करेगा। किसको रीड करेगा, इसके स्टेटस को। यानी काउंटर का काम क्या होता है कि काउंटर का काम होता है कि अगर इसमें कोई भी डेटा बिट काउंट लोड कर दिया गया है तो ये डिक्रीज हो, डिक्रीज होते होते कहां पहुंचेगा, जीरो पे पहुंचेगा, ठीक है। तो ये मान लीजिए बीच में अगर चेक करना है स्टेटस को कि इसका काउंटिंग कितना चल रहा है अभी, तो माइक्रो प्रोसेसर यहां से क्या करेगा, रीड सिग्नल भेजेगा, तो इसके स्टेटस को क्या होगा, रीड कर लिया जाएगा माइक्रो प्रोसेसर में। तो ये जो स्टेटस जो आएगा वो कहाँ जाएगा, डेटा बस पे जाएगा और डेटा बस के थ्रू होते हुए माइक्रो प्रोसेसर को मिल जाएगा।
तो ये कहलाया रीड कमांड, यानी माइक्रो प्रोसेसर रीड करता है स्टेटस को, किसके स्टेटस को? काउंटर के आउटपुट के स्टेटस को। देखिए काउंटर में तीन तरह का इनपुट, बोले सॉरी तीन तरह का पिन है, दिखाई दे रहा है काउंटर में तीन तरह का लाइन दिखाई दे रहा है। पहला कौन है? पहला है क्लॉक जीरो, दूसरा क्या है गेट जीरो, और तीसरा क्या है आउट जीरो। उसी तरह से सिमिलरली किसमें है, काउंटर वन में भी, यानी कि तीन इनपुट रहता है। कौन कौन कह सकते हैं? तीन इनपुट नहीं बल्कि तीन लाइन रहता है, जिसमें दो इनपुट लाइन होता है एक आउटपुट लाइन। तो दो इनपुट लाइन कौन कौन है? एक क्लॉक और गेट। तीसरा आउटपुट लाइन है वो क्या है? आउटपुट, आउट नाम से, ठीक है। तो तीनों में वही चीज, देखिए ये भी 16 बिट का काउंटर है डाउन काउंटर, ये भी 16 बिट का डाउन काउंटर, ये भी 16 बिट का डाउन काउंटर। तीनों काउंटर में दो इनपुट और एक आउटपुट है। क्लियर? ये इनपुट का काम क्या है कि जैसे ही क्लॉक पल्स हाई होता है तो आपका क्या हो जाता है, 16 बिट काउंट जो है कंट्रोल वर्ड से निकल के कहाँ है, काउंटर में आके लोड हो जाता है। जैसे ही क्लॉक पल्स हाई होगा तो ये काउंटर में लोड हो जाएगा, और जैसे ही गेट सिग्नल हाई होगा तो अब ये काउंटर का जो काउंट है, यानी जो भी काउंटर के अंदर पहले से लोड है, ये डिक्रीज करना शुरू करेगा, डिक्रीज करना शुरू, घटना शुरू करेगा, ठीक है। कब तक घटेगा? जब तक आपका काउंट जीरो ना हो जाए। क्लियर? आउट क्या बताएगा? जैसे ही कोई भी काउंट, जैसे मान लीजिए 10 के बाद यहां 9 हुआ सपोज, तो आउट वाला जो टर्मिनल है, आउट वाला जो सिग्नल है, मतलब आउट वाला जो टर्मिनल बाहर में है, वहां पे क्या शो करेगा? वहां 9 शो करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे ही घट के आएगा तो फिर ये 8 शो करेगा, फिर आएगा तो ये 7 शो करेगा। यानी यहाँ पे क्या होगा, आउटपुट लाइन पे हम लोग देख सकते हैं कि अभी काउंटर का वैल्यू क्या चल रहा है, यानी काउंट का वैल्यू क्या चल रहा है। इस स्टेटस को जो माइक्रो प्रोसेसर रीड करता है, तो इस मतलब ये स्टेटस माइक्रो प्रोसेसर को बीच में चेक करना है। सपोज ये काउंटिंग चल रहा है 100 का, यानी 101 लोड किया गया इसके अंदर, और 101 डिक्रीज कर रहा है, तो घटते घटते मान लीजिए ये पहुंचा है 51 पे, तो काउंट माइक्रो प्रोसेसर को चाहिए कि अभी रीड करना है, तो माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा, रीड कमांड भेजेगा इस पे, और जैसे ही रीड कमांड यहाँ आएगा, ये स्टेटस जो है यहाँ से माइक्रो प्रोसेसर को पता चल जाएगा कि अभी जो है 51 काउंट हुआ है, अभी डिक्रीज होना बाकी है, ठीक है। तो ये आउटपुट, ये जो मतलब हम लोग आउटपुट देखते हैं वो कहाँ से देखते हैं, आउटपुट टर्मिनल से देखते हैं। क्लॉक और गेट का काम क्या है? क्लॉक का काम है कि जो भी आपको 16 बिट काउंट है उसको लोड करना है। जैसे ही क्लॉक हाई होता है तो ये 16 बिट काउंट जो माइक्रो प्रोसेसर लोड करना चाहता है काउंटर में, वो लोड हो जाता है, ठीक है। गेट जब हाई होता है तो डिक्रीमेंट करने का काम शुरू हो जाता है, ये काउंटिंग जो है डिक्रीमेंट करने लगता है। और आउट क्या बताता है, आउटपुट को बताता है। किसी भी वक्त आपको माइक्रो प्रोसेसर अगर आउटपुट देखना चाहता है तो वो देख सकता है, और अगर नहीं देख रहा है तो लास्ट में जीरो होने के बाद यहाँ से क्या होगा, एक इंटरप्ट सिग्नल भेजा जाएगा किसको, माइक्रो प्रोसेसर को, जो इसको डेटा बस बफर के थ्रू होते हुए माइक्रो प्रोसेसर पहुंचेगा, माइक्रो प्रोसेसर को यह पता चल जाएगा काउंट ओवर हो चुका है। ओके, तो ये चीज समझ में आया कि यहाँ पे इनपुट सिग्नल क्या कर रहा है, आउटपुट सिग्नल क्या कर रहा है, और ये काउंटिंग काउंटर काउंट कैसे कर रहा है। तो उसी तरह से राइट वाला, राइट का मतलब क्या है कि जब माइक्रो प्रोसेसर कोई भी काउंट को लोड करना चाहता है काउंटर में, तो ये क्या करता है, राइट सिग्नल को इनेबल कर देता है, यानी राइट राइट सिग्नल को जीरो कर देगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेटा बस बफर से जो भी डेटा आएगा वो यहाँ आके कंट्रोल वर्ड में आएगा, कंट्रोल वर्ड से होते हुए काउंटर में ले आके लोड कर दिया जाएगा, ठीक है, जब राइट सिग्नल इनेबल होगा। रीड में क्या होगा, स्टेटस को रीड किया जाएगा। ए जीरो ए वन का काम मैंने बताया कि ए जीरो ए वन का काम क्या है कि अगर मान लीजिए ए वन और ए जीरो है, अगर ये दोनों जीरो जीरो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, सिंपली आपका काउंटर जीरो सेलेक्ट होगा।
अगर अगर ज़ीरो वन है तो कौन सा काउंटर सेलेक्ट होगा? वन सेलेक्ट होगा। अगर ये वन ज़ीरो तो कौन सा सेलेक्ट होगा? काउंटर टू। और वन वन है तो क्या सेलेक्ट होगा? ये कोई काउंटर सेलेक्ट नहीं होगा, बल्कि कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में सारा डेटा जाएगा। ठीक है, जो भी डेटा बस बफर का डेटा है वो कहाँ जाएगा? कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में जाएगा। ओके, क्लियर। अब ये चिप सेलेक्ट का काम क्या है? ये चिप सेलेक्ट जब जीरो होता है, सबसे पहले तो यही सिग्नल, सबसे पहले जो यहाँ पे डेटा बस पे जो सिग्नल आता है कंट्रोल सिग्नल, वो कौन सा आता है? चिप सेलेक्ट का, जो कि जीरो आने पे क्या होता है, एट टू फाइव थ्री का जो आईसी है वो सेलेक्ट हो जाता है वर्किंग के लिए। और अगर ये वन रहेगा, अगर ये वन, वन रहेगा तो मतलब एट टू फाइव थ्री का वर्किंग ऑफ है, यानी एट टू फाइव थ्री को कोई काम नहीं असाइन किया गया। जब ये जीरो होगा तब एट टू फाइव थ्री सेलेक्ट होगा और वो अपना फंक्शन करना शुरू करेगा। क्लियर? तो आपको मैंने एक एक पोर्शन को अलग अलग करके डिटेल में बताया और एक सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश किया ताकि आपके दिमाग में ये चीज़ बैठ जाए कि कैसे एट टू फाइव थ्री काम करता है और कैसे ये हमारे लिए यूजफुल है। तो सिंपल अब हम एक बार पूरा प्रोसेस को एक बार ओवरव्यू कर देते हैं फाइनली, और उसके बाद हम लोग थ्योरी पोर्शन पे चलेंगे। तो सबसे पहले जो भी सिग्नल यहाँ पे आता है एट बिट डेटा बस पे, तो उसमें सबसे पहले क्या आता है? कंट्रोल सिग्नल आता है, जो होता है सी एस बार, चिप सेलेक्ट। तो एट टू फाइव थ्री क्या हो जाता है? सेलेक्ट हो जाता है, यानी ये आईसी सेलेक्ट हो जाता है। किस काम के लिए सेलेक्ट हो जाता है? काउंटिंग फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए सेलेक्ट हो जाता है। हो गया काम खत्म। अब आगे क्या आएगा? अब आएगा क्या, रीड करना है कि राइट करना है। तो रीड राइट सिग्नल में से कोई एक इनेबल होगा तो उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, रीड ऑपरेशन होगा या राइट ऑपरेशन होगा। आगे क्या आएगा, ए जीरो ए वन, और साथ में क्या ए जीरो ए वन, यहाँ तो पूरा के पूरा क्या है ए डी जीरो से लेके ए डी सेवन तक जो माइक्रो प्रोसेसर का ये क्या बोलते हैं multiplex address line address bit होता है वो यहाँ पे कनेक्ट रहता है। तो ये डी जीरो से डी सेवन हम अपना पहले सिर्फ यूज कर रहे हैं ए वन और ए जीरो, तो बाकी कहाँ चला गया, ए टू से लेके ए सेवन तक जो है वो क्या करता है, तो ये ए टू से लेके ए सेवन जो एड्रेस लाइन है वो चिप सेलेक्ट के साथ कनेक्ट हो जाता है और चिप को सिलेक्ट करने का लॉजिक परफॉर्म करता है। कैसा, तो वो मैं अभी आपको दिखा सकता था यहाँ पे कि जैसे सिंपली क्या आता है, आपको पहले मैंने माइक्रो प्रोसेसर में कुछ क्वेश्चन बना के दिखाया है, वहां पे देखिएगा चिप सेलेक्ट जो हो रहा है उसके मतलब एक चिप सेलेक्ट के लिए मैंने एक एंड गेट सपोज बनाया हुआ है, ठीक है। इसका आउटपुट क्या है, सी एस बार है। इसके इनपुट में दिखाया हुआ है कि ए वन है सपोज, इसके इनपुट में ए टू है, ए थ्री क्या है बार है, ए फोर क्या है ऐसे जनरल लगा हुआ है, ए फाइव लगा हुआ है, ढेर सारा इनपुट लगा हुआ है। तो उसके अकॉर्डिंग हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था कि ये अगर वन होगा, ये जीरो होगा, ये वन होगा, ये वन होगा, तब जाके चिप सेलेक्ट होगा, ठीक है। तो ठीक उसी तरह से चिप सेलेक्ट में क्या है, ये ए टू से लेके ए सेवन जो एड्रेस लाइन है वो चिप सेलेक्ट करने का ऑपरेशन परफॉर्म करता है। तो जब यहाँ पे आपका पूरा जब ये डेटा बस, ये मल्टीप्लेक्स एड्रेस बस ना ए डी जीरो से ए डी सेवन है, तो इसमें क्या है कि जब ये एड्रेस बस की तरह काम करता है तो वहां पे जब ए टू से ए सेवन तक जो डेटा आता है वो क्या काम करता है, वो चिप को सिलेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। और ए टू और ए, सॉरी ए जीरो और ए वन क्या करता है, ए जीरो ए वन काउंटर को सिलेक्ट करता है यहाँ पे कि कौन सा काउंटर वर्क करेगा, यानी किस काउंटर में डेटा काउंट को लोड करना है, किसका क्या मोड ऑफ ऑपरेशन होगा, ये कौन सेलेक्ट करता है, ए जीरो ए वन सेलेक्ट करता है। ए जीरो से ए वन से हम पता करते हैं कि कौन सा काउंटर वर्क करेगा, कौन सा काउंटर अभी वर्क नहीं करेगा, ठीक है।
तो हम लोग ये देखा कि रीड राइट कंट्रोल लॉजिक कैसे वर्क करता है। कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में जो भी आपका डेटा आता है, डेटा बस बफर से होते हुए, वो सारा कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में आता है। कंट्रोल वर्ड रजिस्टर डिसाइड करता है कि किस मोड में आपका 8253 काम करेगा। जो छह मोड है, वर्किंग कितना है, सिक्स मोड में वर्क करता है। तो किस मोड में कौन सा काउंटर वर्क करेगा, ये कौन डिसाइड करता है? कंट्रोल वर्ड रजिस्टर। साथ में कंट्रोल वर्ड रजिस्टर और क्या डिसाइड करता है कि किसमें कब जो है काउंट वैल्यू लोड होगा। यानी जो माइक्रो प्रोसेसर जो काउंटिंग भेजा गया है माइक्रो प्रोसेसर से, वो काउंट वैल्यू कौन से काउंटर में कब लोड होगा। जब क्लॉक पल्स हाई होगा तो काउंट वैल्यू लोड होगा, लेकिन कौन काउंटर में लोड होगा ये सिलेक्ट कौन करेगा, ये कंट्रोल वर्ड रजिस्टर सेलेक्ट करेगा। किसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेगा, ए जीरो ए वन के अकॉर्डिंग सॉरी सेलेक्ट करेगा, ठीक है। और बाकी ये तो इधर का सबसे सिंपल चीज है, ये तो पता है काउंटर, ये तीनों क्या है, काउंटर है। कितना बिट का काउंटर है, 16 बिट का काउंटर है। और ये 16 बिट का काउंटर कैसा है, डाउन काउंटर है। तो इसमें जो भी 16 बिट का 16 बिट काउंट लोड किया जाएगा वो क्या करेगा, जैसे ही गेट पल्स हाई होगा, क्लॉक पल्स हाई होगा तो ये काउंट लोड होगा, और गेट पल्स हाई होगा तो ये डिक्रीमेंट करना शुरू कर देगा, यानी स्टार्ट हो जाएगा डिक्रीमेंट करना। और जैसे ही डिक्रीमेंट करते करते जीरो हो जाएगा तो यहाँ से क्या होगा, एक इंटरप्ट सिग्नल जाएगा जो माइक्रो प्रोसेसर को बताएगा कि काउंट ओवर हो चुका है। ओके, तो ये तीनों क्या है, सेम काउंटर है, दोनों तीनों ही 16 बिट का काउंटर है, और तीनों 16 बिट का काउंटर कैसा है, डाउन काउंटर है, ठीक है। ऐसे ही अगर हम लोगों को मान लीजिए 16 बिट 16 बिट 16 बिट यानी तीन काउंटर है, अगर हम लोग को इससे ज्यादा मल्टीपल ऑपरेशन यानी सात आठ ऑपरेशन एक साथ परफॉर्म करना है टाइमिंग का, तो हम लोग क्या करते हैं, एक से ज्यादा एट टू फाइव थ्री को मल्टीप्लाई जोड़ देते हैं, और जोड़ने के बाद क्या करते हैं, एक से ज्यादा टाइमर को ऑन करते हैं एक साथ। तो अभी ये क्या है, तीन तरह के टाइम, ये तीन काउंटर है तो तीन तरह का टाइमिंग ऑपरेशन को एक साथ हैंडल कर सकता है। क्लियर? तो आई होप आपको ये 8253 का वर्किंग बहुत ईजी लैंग्वेज में समझ में आ गया होगा कि 8253 काम कैसे करता है। बेसिक एकदम फंडा, एकदम सिंपल सिंपल, इसी सारे चीज को मैंने वर्ड में लिख रखा है, टोटल चीज को एक्सप्लेन कर दिया है आपको। एक मैं पिन डायग्राम दिखा देता हूँ, पिन डायग्राम में भी यही सारा पिन है जो यहाँ पे दिखाया जा रहा है, वही सारा पिन मैंने पिन डायग्राम में भी दिखा रखा है। देखिए चलते हैं, देखिए यहाँ पिन डायग्राम है, पिन डायग्राम में भी क्या देखिए ये 24 पिन आईसी है, दिखने में ऐसा रहता है, जिसमें डी जीरो से डी सेवन यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा, ये क्या है आपको डेटा बस बफर के अंदर ये पिन होता है, आठ pin. Clock zero out zero gate zero, ये क्या है, ये काउंटर जीरो का है पार्ट, इनपुट लाइन दो हो गया, ये दोनों आउटपुट लाइन ये वाला हो गया, ठीक है। उसी तरह से देखिए यहाँ पे clock one gate one out one, ये किसका हो गया, काउंटर वन का हो गया पिन, ये किसका हो गया, काउंटर टू का हो गया पिन, ये ए जीरो और ए वन किसका पिन हो गया, तो ये आपको देखा हम लोग रीड राइट लॉजिक में था ए जीरो ए वन, जिसके थ्रू हम लोग काउंटर को सेलेक्ट कर रहे थे। ये चिप सेलेक्ट तो पता ही है कि चिप सेलेक्ट जब आपका जीरो होता है तभी आपका चिप सेलेक्ट होता है। ये रीड राइट लॉजिक के लिए हो गया पिन। ये वीसीसी पावर सप्लाई तो होना जरूरी है, बिना पावर सप्लाई के काम करेगा नहीं करेगा। और ये आपका न्यूट्रल है ग्राउंड। तो सारा पिन आपको समझ में आ रहा है कि किस पिन का क्या काम है, कि कौन सा पिन कैसे माइक्रो प्रोसेसर जुड़ के क्या ऑपरेशन परफॉर्म करता है, ये सब कुछ मैंने आपको उस ब्लॉक डायग्राम में एक्सप्लेन कर दिया है। अब यहाँ देखिए, यहाँ इंटरफेसिंग दिखाया मैंने कि 8085 यहाँ पे है, ये जो है ये माइक्रो प्रोसेसर का पार्ट है, ठीक है। और ये किसका पार्ट है, ये है 8253 का पार्ट।
तो 8253 में सबसे पहले में क्या था, डेटा बस बफर था डी जीरो से डी सेवन, वो किससे कनेक्ट होता है, माइक्रो प्रोसेसर के ए डी जीरो से ए डी सेवन पे कनेक्ट होता है, ठीक है, मल्टीप्लेक्स एड्रेस लाइन से कनेक्ट हो जाता है ये। रीड वाला जो आपका सिग्नल है वो रीड से कनेक्ट हो जाता है, राइट राइट से, चिप सेलेक्ट इस हिसाब से कनेक्शन होता है। चिप सेलेक्ट का जो कमांड है वो यहाँ पे ए टेन टू ए फिफ्टीन है, ये कितना हो गया टोटल छः, लेकिन ये कन्वर्ट होकर यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे आता है ये ए टू से लेके ए सेवन, इसके हिसाब से यहाँ पे चिप सेलेक्ट होता है। ओके, और आउटपुट का कमांड तो देखिए नहीं कि ये काउंटर जीरो है, काउंटर वन है, काउंटर टू है। क्लियर। कंट्रोल वर्ड रजिस्टर जो बीच में ये क्या करता है, सारे ऑपरेशन को कंट्रोल करता है कि कौन सा काउंटर सेलेक्ट होगा, कौन से काउंटर में कौन सा काउंटिंग यानी कौन सा 16 बिट काउंट लोड होगा, ठीक है, कौन सा काउंटर कब डिक्रीमेंट करना शुरू करेगा, किस मोड में ऑपरेट होगा, ये सारा काम किसका है, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर का। तो I hope आपको ये पूरा बेसिक फंडा जो है 8253 का अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब चलिए हम लोग थ्योरी पार्ट को इसका थोड़ा सा देख लेते हैं और उसके बाद इस टॉपिक को फिनिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए थ्योरी पार्ट की तरफ चलते हैं। जो मैंने अभी तक बताया सब वही चीज आपको मिलेगा, थ्योरी में भी कोई अलग चीज नहीं मिलेगा। पहला 8253, 8254 को क्या कहते हैं, प्रोग्रामेबल इंटरवल टाइमर कहते हैं, पहला काम, ठीक है। पीआईटी डिजाइन किसके लिए किया गया, परफॉर्म करने के लिए, कौन सा operation, timing and counting function को परफॉर्म करने के लिए। ये टाइमिंग एंड काउंटिंग फंक्शन कैसे परफॉर्म होता है, तो 16 बिट का काउंटर होता है जिसमें क्या होता है, 16 बिट का एक रजिस्टर उसके अंदर होता है, काउंटर के अंदर लगा हुआ, जो 16 बिट काउंट को लोड करता है। 16 बिट काउंट का मतलब 16 बिट का कोई भी काउंटिंग उसके अंदर लोड कर दिया जाता है, उसके बाद वो डिक्रीमेंट होना शुरू होता है, ठीक है। कह रहा है हर एक काउंटर में क्या होता है, दो इनपुट लाइन होता है, क्लॉक और गेट, और एक क्या होता है, आउटपुट लाइन होता है। क्लियर। आगे चलते हैं, कोई भी काउंटिंग कैसे, कोई भी काउंटर कैसे काउंट करता है, तो कैसे करता है, तो सबसे पहले उसमें 16 बिट काउंट उसके रजिस्टर में लोड कर दिया जाता है, क्योंकि ये 16 बिट का काउंटर है इसलिए 16 बिट काउंट को उसके रजिस्टर में लोड कर दिया जाता है। और उसके बाद जैसे ही गेट कमांड दिया जाता है तो ये क्या करता है, डिक्रीमेंट होना शुरू करता है, काउंट डिक्रीमेंट होने लगता है, घटने लगता है, और ये जीरो तक, जीरो तक पहुंच जाता है। जब जीरो हो जाता है तब क्या होता है, तब ये एक इंटरप्ट यानी पल्स को जनरेट करता है, जो कि माइक्रो प्रोसेसर को जाके बताता है एज ए इंटरप्ट के फॉर्म में कि काउंट ओवर हो चुका है। ओके, तो ये चीज मैंने यहाँ पे लिख दिया जो मैंने आपको समझा रखा है ऑलरेडी। आगे चलिए फीचर्स ऑफ 8253 के बारे में बात करेंगे तो कौन कौन सा फीचर है। तो सबसे पहला है कि इसमें अंदर क्या क्या होता है, तो ये 3 इंडिपेंडेंट 16 बिट काउंटर इसके अंदर लगा रहता है। कौन सा काउंटर रहता है, 16 बिट डाउन काउंटर, याद रखिएगा यहाँ पर नहीं है, डाउन है। अगर अप काउंटर होता तो क्या होता, जो भी काउंटर उससे आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। अप काउंटर हमेशा जीरो से शुरू होता है ज्यादातर, ठीक है। डाउन काउंटर जो भी उसमें लोड किया हुआ वहां से शुरू होगा, घटता जाएगा। तो ये डाउन काउंटर है, उसके अंदर मैक्सिमम वैल्यू को लोड कर देंगे, उसके बाद वो घटना शुरू होगा। कह रहा है कि 8254 जो होता है हमको पता है कि इसके ये कहां से कहां तक ऑपरेट हो सकता है, हैंडल कर सकता है जीरो से लेकर 10 मेगाहर्ट्ज तक, जबकि 53 का रेंज क्या होता है, साढ़े तीन, थ्री पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज तक ही जाके खत्म हो जाता है, कहीं कहीं इसका और भी कम मेंशन किया हुआ है। लेकिन 8254 का क्या प्रॉपर्टीज है कि ये जीरो से लेकर 10 मेगाहर्ट्ज तक को हैंडल कर सकता है इनपुट के सिग्नल को। ओके, आगे चलते हैं। देखिए कह रहा तीन जो काउंटर है वो तीनों काउंटर किस तरह के काउंटिंग को परफॉर्म करता है, आइदर बाइनरी काउंट लोड किया जाएगा या बीसीडी काउंट लोड किया जाएगा। उसमें 16 बिट का जो काउंट आपको लोड करना है काउंटर के अंदर, तो वो या तो बाइनरी फॉर्म में हो सकता है या बीसीडी फॉर्म में, दोनों को एक, दोनों के लिए कंपेटेबल है, ठीक है। और ये क्या है, माइक्रो 8253, 8254 जो है लगभग सभी माइक्रो प्रोसेसर के साथ ये अटैच हो सकता है। कंपेटेबल का मतलब क्या है, सभी के साथ अटैच होकर अपना फंक्शन परफॉर्म कर सकता है, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए इसके अंदर क्या होता है, 8254 का मैंने बोला था सबसे इंपॉर्टेंट एडवांटेज जो है, इसके अंदर एक रीड बैक कमांड होता है। रीड बैक कमांड का काम क्या होता है, जब भी माइक्रो प्रोसेसर को कभी भी स्टेटस चेक करना होता है कि अभी क्या काउंटिंग चल रहा है, तो वो ये सिग्नल को हाई करता है और उसके हिसाब से अपना स्टेटस को चेक कर लेता है। देखिए ये क्या कर रहा है, which allows the user to check the count value. किसी भी मतलब हमको चाहिए कि अभी क्या टाइम हो गया, ठीक है, कितना टाइम हो गया, कितना टाइम बचा हुआ है ऑपरेशन को परफॉर्म करने में। तो जैसे ही वो बटन दाबिएगा तो क्या हो जाएगा, 8254 में रीड बैक कमांड इनेबल हो जाएगा और वो क्या करेगा, अभी प्रेजेंट काउंट वैल्यू को शो करने लगेगा, ठीक है। आगे चलें, ये तो हम लोग बात कर लिया। अब देखिए इसी में मैंने क्या किया, ब्लॉक डायग्राम को एक्सप्लेन कर दिया। तो ब्लॉक डायग्राम को एक्सप्लेन करने के सबसे मैंने पहले मैंने क्या किया, काउंटर को एक्सप्लेन किया है कि इसके अंदर दो इनपुट होता है, क्लॉक और गेट, और एक आउटपुट होता है जिसका नाम है आउट। सबसे पहला ब्लॉक जो है वो डेटा बस बफर, उसका काम क्या है, सबसे पहले जो भी प्रोग्रामिंग मोड या डेटा सिग्नल जो आता है जिससे प्रोग्रामिंग मोड डिसाइड होता है, या काउंट वैल्यू कितना आएगा, सब किसके थ्रू होते हुए आता है, सब आता है डेटा बस बफर से होते हुए आता है कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में। कंट्रोल वर्ड रजिस्टर इस डेटा को लेने के बाद डिसाइड करता है कि कौन से मोड में कौन सा काउंटर ऑपरेट होगा, किस काउंटर में कौन सा काउंट लोड होगा और कौन सा काउंटर कब इनेबल होगा। ये सब कुछ कौन डिसाइड करता है, control word. Read write logic क्या करता है, सिंपली ए जीरो और ए वन को रीड करता है और उसके हिसाब से क्या करता है, काउंटर को सेलेक्ट करने में हेल्प करता है कंट्रोल वर्ड रजिस्टर का, किस काउंटर को सेलेक्ट करना है। अगर वन वन हो जाता है तो डेटा कहाँ चला जाता है, कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में, और अगर कुछ नहीं आया तो नो सिलेक्शन, कोई सिलेक्शन नहीं, ठीक है। तो रीड का कमांड क्या है, राइट का कमांड, तो रीड राइट के लिए हम लोग आगे देखते हैं। सिंपली देखिए, जब अगर मान लीजिए कंट्रोल वर्ड रजिस्टर में अगर ए जीरो और ए वन दोनों जीरो जीरो है, रीड का वैल्यू वन है, राइट का वैल्यू क्या है जीरो, और सी एस का वैल्यू जीरो। तो ये याद रखिएगा, ये तो सब जो यहाँ पे दिखाया हुआ है ये रीड बार है, ये राइट बार है, ये सी एस बार है, बार बार लिखा नहीं गया, लेकिन ये बाय डिफॉल्ट समझ जाइएगा सबके ऊपर क्या है, कॉम्प्लीमेंट लगा हुआ है। तो जैसे ही ये जीरो जीरो होगा तो क्या होगा, काउंटर जीरो सेलेक्ट होगा, इससे पता होगा काउंटर जीरो सेलेक्ट होगा। अब रीड होगा कि राइट होगा, तो ये वन है, वन होगा मतलब ये डिसेबल रहेगा, ये जीरो यानी ये इनेबल हो जाएगा, ये जीरो यानी ये इनेबल हो जाएगा, क्योंकि बार लगा हुआ तो जीरो पे इनेबल होगा। तो अब क्या इससे क्या पता लगा, इससे ये पता लगा, लगा कि काउंटर जीरो में राइट ऑपरेशन होगा चिप सेलेक्ट होने के बाद। तो पहला काम है चिप सेलेक्ट होगा, फिर काउंटर जीरो में राइट ऑपरेशन होगा, ये चीज यहाँ लिखा हुआ राइट काउंटर जीरो, ठीक है। उसी तरह से अगला ये देखिए, मान लीजिए कोई भी उठा लीजिए, ये उठा लीजिए वन जीरो, तो वन जीरो का मतलब हो गया ये काउंटर टू सेलेक्ट होगा, चिप सेलेक्ट इनेबल है, यानी काउंटर टू सिलेक्ट हो गया। अब रीड होगा कि राइट होगा? तो यहाँ दिखाई दे रहा है कि रीड ऑपरेशन नहीं होना है, राइट ऑपरेशन होना है। तो ये होगा राइट करना है काउंटर टू में, ठीक है। उसी तरह से उल्टा कर देंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, जैसे यहाँ देखिए जीरो हो गया ये, तो अब रीड ऑपरेशन होगा, राइट ऑपरेशन नहीं होगा, तो यहाँ रीड होगा। कौन सा कहाँ रीड होगा? तो जीरो जीरो यानी काउंटर जीरो रीड होगा, ठीक है। तो ये सब बेसिक चीज़ें आपको अपने समझ में आ जाना चाहिए कि ये क्या हो रहा है। जब मैंने पूरे फंक्शन को एक साथ एक्सप्लेन कर दिया तो अब ये सब बताने की जरूरत नहीं है। लास्ट में क्या है, काउंटर वही चीज़ कि जो तीन काउंटर है आपका सोलह बिट का, counter zero, counter one, counter two, उसी को चीज़ को यहाँ पे लिखा हुआ है। ये वो तीनों किस तरह का होता है, सिक्सटीन बिट डाउन काउंटर होता है, तीनों में दो इनपुट होता है, क्लॉक और गेट, एक आउटपुट होता है जिसको आउट पिन कहते हैं। ये सब क्या होता है, सोलह बिट डाउन काउंटर होता है। जैसे ही काउंट इसमें लोड होता है इसके रजिस्टर के अंदर, तो जैसे ही गेट पल्स हाई होता है वो क्या करता है, डिक्रीमेंट करना शुरू कर देता है। और कब तक डिक्रीमेंट होता है, जब तक जीरो ना हो जाए। तो ये सारा चीज़ मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, दोबारा एक्सप्लेन करने की आई होप जरूरत नहीं है। तो मुझे लगता है कि आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आपका एट टू फाइव थ्री किस काम में यूज़ होता है और कैसे कैसे ये वर्क करता है। आई होप आप इसको अच्छे से समझ के किसी को भी एक्सप्लेन कर पाएंगे। Thank you so much for watching this. We will meet in the next lecture.